हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर yes bank के बारे में। दोस्तों, इसके आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं। कंपनी ने कितना बड़ा धमाका अपने रिजल्ट में कर कर दिखाया, उसके बारे में आप पूरी डिटेल देखना। और उसी के साथ मैं आपको कुछ ऐसे भी न्यूज़ बताने वाला हूँ जिससे देखिए उम्मीद काफ़ी ज़्यादा है इसमें आपको बढ़िया वाले रिटर्न मिलेंगे। और यहाँ पर ये बात कभी भी याद रखना कि ये स्टॉक का प्राइस कोई महंगा नहीं है, तेरह रुपये का शेयर है दोस्तों, और काफ़ी क्वांटिटी है, आप हज़ारों रुपए में खरीद सकते हो और आपको बेनिफिट भी उसी तरीके से कंपनी कमा कर देगी। इसमें ऐसा नहीं कि लॉन्ग टर्म का ही निवेश आपको करना है, पोजीशन बनाकर भी आप पैसा कमा सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। तो चलिए देख लेते हैं इस कंपनी में कितना अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस रहा और इसके नेक्स्ट टारगेट वगैरह, न्यूज़ क्या है, सभी चीज़ें देखेंगे। अब थोड़ा यहाँ पर इस न्यूज़ को और यहाँ पर जो रिजल्ट है उसको अंडरस्टैंडिंग करना, उससे क्या है आपका प्रिपरेशन होगा और आपको जानकारी भी कि कंपनी में करना क्या है और होगा क्या खास। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर दोस्तों कर देना। कंपनी के रिजल्ट में कोई बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिली है क्या, वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि डिविडेंड, फंड रेज या कोई अदर अनाउंसमेंट। तो यहाँ पर देखिए ओनली एंड ओनली कंपनी के जो फाइनेंशियल रिजल्ट है उसी के बारे में अनाउंसमेंट देखने को मिला है। और दोस्तों आपको बता दो, अब तक जो कंपनी के रिजल्ट आए हैं, हमने दिसंबर के रिजल्ट देखे, उसमें भी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रहा। और अभी जो मार्च महीने के रिजल्ट है बोलते तो क्वार्टर फोर के, उसको भी हम देख लेते हैं। ये सभी फिगर्स इन लैक्स में है, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए पहली बात मैं आपको बता दूं कि स्टैंडअलोन रिजल्ट, स्टैंडअलोन रिजल्ट ये देखने इसलिए है क्योंकि हमें पता चलता है कि एक्चुअली कंपनी परफॉर्मेंस में कैसे है। और यहाँ पर आप देखिए बैंकिंग सेक्टर की कमाई इंटरेस्ट से होती है, लोगों को ब्याज पर जो पैसा दिया जाता है उससे, और सर्विस इन्वेस्टमेंट सर्विसेज जो अलग-अलग, जैसे कि आपको पता है ये कंपनी प्रोवाइड करते रहती है, उनके यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदे बैंकिंग सेक्टर के मिलते रहते हैं। अभी देख लेते हैं कंपनी के टोटल इनकम के बारे में। यहाँ पर आप देखिए पिछले साल, इस साल और यहाँ पर क्वार्टरली और इस क्वार्टर के जो यहाँ पर जो पिछला क्वार्टर और इस क्वार्टर बोलते मैं आपको कहूँगा quarter three and quarter four, ये बोथ का परफॉर्मेंस हम देख लेते हैं। अभी यहाँ पर आप पूरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना, जो कंपनी के मैं टोटल आपको इनकम की जानकारी दे रहा हूँ तो उसको आप थोड़ा ज़्यादा वेटेज देकर अंडरस्टैंडिंग करना। पिछले जैसे कि 31 मार्च 2021 की बात हो रही है, four lakh sixty seven thousand eight hundred fifty nine जो लैक्स में दोस्तों कंपनी का यहाँ पर इनकम था वो बढ़कर five lakh eighty two thousand nine hundred twenty two लैक्स हो चुका है और कंपनी ने बढ़िया वाली ग्रोथ कर कर दिखा दी ईयरली बेसिस पर। अब यहाँ पर हम क्वार्टरली की बात करें तो सेम यहाँ पर भी देखिए, पिछले क्वार्टर में कंपनी ने five lakh sixty three thousand two hundred three जो यहाँ पर लैक्स में कमाया था टोटल इनकम, वो बढ़कर five lakhs eighty two thousand nine hundred twenty two lakhs हो चुका है। तो कंपनी ने बढ़िया तरीके से देखिए ईयरली जो यहाँ पर क्वार्टर का परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कंपेयर करने के बाद कि कंपनी के रिजल्ट अच्छे आ गए एंड क्वार्टरली बेसिस पर अल्सो। अभी यहाँ पर हम जैसे नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, आपको नज़र आ जाएगा। ये देख लीजिए, पिछले साल बोल तो ये मार्च महीने में 2000 ये जो यहाँ पर हमें 21 का देखने को मिला, उसमें कंपनी पूरा लॉस में थी, पूरा लॉस कितना, तीन लाख चौरा अठहत्तर हज़ार का, तीन लाख अठहत्तर हज़ार का लॉस था पिछले साल। इस बार देखिए यहाँ पर छत्तीस हज़ार सात सौ सैंतालीस लाख का यहाँ पर कंपनी ने क्या किया है, तो अपना प्रॉफिट दर्ज किया है। तो कंपनी प्रॉफिटेबल है एंड पिछले क्वार्टर में जैसे कि कंपनी ने छब्बीस हज़ार छः सौ तिरचालीस लैक्स का प्रॉफिट किया था, उससे भी ज़्यादा बढ़कर इस बार परफॉर्मेंस दिखा दिया। तो इस बैंक के रिजल्ट काफ़ी आउटस्टैंडिंग आए हैं, ये आप देखकर समझते होंगे मुझे लग रहा है। और इसके जैसे कि एनपीए की बात करें तो एनपीए आल्सो अच्छे इम्प्रूवमेंट में देखने को मिल रहे हैं। देखिए एनपीए भी यहाँ पर आपको कमी होते हुए नजर आएंगे, थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट कंपनी का एनपीए में भी है। और जैसे कि अर्निंग पर शेयर की बात करें, ये भी बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस में है। आप यहाँ पर खुद देख भी सकते हैं अर्निंग पर शेयर कैसा है कंपनी का, ये भी आपको देखकर पता चलेगा। बोले तो कंपनी डायरेक्टली दोस्तों लॉस में से प्रॉफिट में आ गई है। ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट की बात हो गई। स्टैंडअलोन की भी बात करें तो सेम सिचुएशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी और मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा क्योंकि देखना ज़रूरी है। हमें यहाँ पर जितनी जानकारी कंपनी के रिजल्ट के बारे में होगी, देखिए ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और ये सभी फिगर्स यहाँ पर भी लैक्स में हैं। इधर भी देखेंगे हम नेट प्रॉफिट के बारे में तो सीधा आप यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पर भी कंपनी पिछले साल ये लॉस में ही थी, ये लॉस पूरा और इस बार प्रॉफिट। तो कंपनी का रिजल्ट बहुत ही अच्छा आ गया है, इसमें कोई यहाँ पर डाउट भी नहीं है ना दोस्तों कोई इशू। कंपनी काफ़ी अच्छी है और इसमें यहाँ पर उम्मीद भी ये जताई जा सकती है कि कंपनी हमें रिटर्न प्रोवाइड कर कर दे सकती है। अभी यहाँ पर हम जैसे अदर भी जो यहाँ पर निवेशक को पता होना चाहिए कि कंपनी को कितना करोड़ में प्रॉफिट हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। देखिए आपको ये पता तो चल जाए कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट में yes बैंक ने कितना प्रॉफिट कमाया बोलकर। तो इस बार देखिए क्वार्टर फोर रिजल्ट जो यहाँ पर कंपनी के हो चुके हैं, उसमें यहाँ पर कंपनी ने तीन सौ सड़सठ करोड़ का नेट प्रॉफिट कमाया है। और जैसे मैं आपको बता रहा था कि पार्टनरशिप के बारे में, तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं फिनटेक प्लेटफॉर्म।
जो है उन्होंने यहाँ पर फिन फिंडे पे पार्टनर यस बैंक्स, फिंडे पे ऐसा नाम का जो एक प्लेटफॉर्म है, उन्होंने यहाँ पर पार्टनरशिप की yes bank के साथ पुश फाइनेंशियल जो यहाँ पर परफॉर्मेंस होता है उसको इम्प्रूव करने के लिए और अपने बिजनेस में यहाँ पर डेवलपमेंट के लिए उन्होंने प्लान किया है। काफ़ी कुछ बढ़िया ही हो रहा है इस कंपनी में, ये आप देखकर समझ सकते हैं। क्या है हमें जो कंपनी में हो रहा है, कंपनी के रिजल्ट जो है वो देखना पड़ेंगे, हम ऑब्जर्व नहीं करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस हो सकता है। अभी जहाँ पर आप और भी देख सकते हैं, जैसे कि आज यहाँ पर हम इसमें जो क्वांटिटी लोग उठाकर रख रहे हैं उसके बारे में देखें तो तीन करोड़ शेयर यहाँ पर खरीद कर इसमें रख लिए दोस्तों रिटेल investor ने। और यहाँ पर आपको ये भी देखने को मिलेगा कि कंपनी काफ़ी दिनों से एक लिमिट में ही चल रही है। मैं इसका चार्ट पैटर्न भी आपको दिखाना चाहूँगा। पिछले आप यहाँ पर एक महीने का देखें, छः महीने का देखें या एक साल का, तो टेम्पररी बेसिस पर यहाँ पर तेज़ी आती है, तो हमें टेम्पररी बेसिस पर ही रिटर्न कमा कर निकलना है, हमें इसमें लंबे समय के लिए फंसना नहीं है। मैं आपको एक ही बात बता दूँ, छोटे शेयर ऐसे सेलेक्ट करना जो लंबे समय में ग्रोथ कर सके और उनका चार्ट पैटर्न लॉन्ग टर्म में अप ट्रेंड का हो। अभी यहाँ पर yes bank में आपको पता है सिचुएशन कैसी है, तो इसमें पोजीशन बनाना ही हमारे लिए सही है। लंबे समय का निवेश करने की गलती मत करना। आपके लिए बहुत सी कंपनीज इंडिया में अवेलेबल है, आप उनका चॉइस कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के निवेश के लिए। बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें आपको अभी अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। कंपनी ने अपने रिजल्ट अच्छे दिखा दिए हैं और प्रॉफिट में आ गई है, एक अच्छी उम्मीद इस कंपनी में दिखाई देती है। अब यहाँ पर आप रिजल्ट एंड यहाँ पर जो भी अनाउंसमेंट, थोड़ा मैं आपको ये भी दिखाना चाहूँगा कंपनी ने डिविडेंड वगैरह का अनाउंसमेंट किया है क्या, तो देख सकते हैं कोई भी डिविडेंड वगैरह अनाउंसमेंट नहीं है कंपनी तरफ से, ये दिखाना ज़रूरी है। और पिछले यहाँ पर दिसंबर महीने में कंपनी ने फंड रेज किया, ऐसे अच्छे अपडेट भी इसमें आते रहते हैं। और अब तक 2019 में एक ही बार डिविडेंड दिया, तब से कुछ भी यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है कंपनी तरफ से। तो आई होप आप डिटेल समझ गए दोस्तों। Thank you so much.